Hello guys, welcome to Study Skill Success. Then यार एक बिगेस्ट न्यूज़ निकल कर आई है यूपी पुलिस की तरफ से, जो कि NTA को लेकर है, आपके neet 2021 के एग्ज़ाम को लेकर है, आपके neet के रिजल्ट को लेकर है। काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी बड़ी न्यूज़ है जिसे देखकर आप काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड होंगे और ये न्यूज़ आपके रिजल्ट डिले होने के पीछे का कारण भी बन सकती है एंड हो सकता है कि यही कारण हो। पूरी जानकारी दूंगा, डिटेल में जानकारी दूंगा, एंड तक वीडियो को जरूर देखिएगा। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट होने वाली है। न्यूज़ क्या है उस पर चलते हैं। तो सबसे पहले तो ये ऑफिशियल है, एएनआई की तरफ से न्यूज़ है। यूपी पुलिस ने एक रिपोर्ट सेंड की है। यूपी पुलिस ने एक रिपोर्ट सेंड की है NTA को विद प्रूफ 25 स्टूडेंट्स के नीट स्कैम में इन्वॉल्व होने के। आपको पता है एक नीट सॉल्वर गैंग पकड़ी गई थी जब नीट का एग्जाम हुआ था। उस टाइम बोला गया था कि इस गैंग में सिर्फ 2 से 3 स्टूडेंट ही शामिल है, यानी कि उनका ये मान, उनका ये कहना था कि ये जो गैंग है इसमें 2 से 3 स्टूडेंट्स को ही नकल करवाई गई है। लेकिन अभी यूपी पुलिस ने जो सॉल्वर गैंग्स है उनसे जांच पड़ताल की और जैसा उन्होंने किया उसके बिहाफ पे उन्होंने बोला है कि 25 कैंडिडेट्स जो है वो इसमें इन्वॉल्व हैं और इन्होंने ये बात विद प्रूफ की है और विद प्रूफ इन्होंने ये जो सारा डेटा है वो NTA को सेंड किया है। अब यहाँ पर ये सबसे बड़ा मोड़ तो यहीं पर आ जाता है कि पहले आप 2 से 3 स्टूडेंट्स कह रहे थे, अब आपके 25 स्टूडेंट यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं, इसका मतलब आप गलत हैं। ठीक है, इसका साफ-साफ मतलब यही निकलता है कि NTA गलत है। अब NTA अपने आप को कैसे प्रूफ करेगा? ऑलरेडी NTA सुप्रीम कोर्ट जा चुका है, लेकिन यार प्रूफ करता है नहीं करता है ये सब बात की बातें हैं। लेकिन अभी की बात ये है कि आपका रिजल्ट डिले हो गया है, क्योंकि अगर ये 25 कैंडिडेट्स इसमें इन्वॉल्व हैं तो इनका रिजल्ट तो होल्ड पर रखा जाएगा। ये तो डैम श्योर हूँ कि इनका जो रिजल्ट है वो होल्ड पर रखा जाएगा। और ये यहाँ पर पूरा का पूरा उन्होंने ब्यौरा दिया है किस प्रकार से क्या है। मैंने शॉर्ट में आपको समझा दिया है कि न्यूज़ क्या है, बाकी अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। नीट 21 गूगल पर सर्च करके न्यूज़ पर सर्च कीजिएगा, आपको पूरी की पूरी न्यूज़ हर एक टीवी चैनल, हर एक न्यूज़ चैनल पर आपको मिल जाएगी। ठीक है, काफ़ी यार बड़ा मोड़ ले लिया है नीट एग्जामिनेशन ने। पिछली बार भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला था, अब की बार भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला है। फिलहाल हमें इंतजार है नीट 21 के रिजल्ट का कि रिजल्ट कब तक अनाउंस किया जाता है, क्योंकि पीछे सुप्रीम कोर्ट ने जिस प्रकार से कहा था उस प्रकार से तो यही लग रहा था कि आपका जो रिजल्ट है वो 3 से 4 दिनों में आ जाएगा, लेकिन अभी जो ये न्यूज़ निकल कर आई है उससे नहीं लगता कि आपका रिजल्ट 3 से 4 दिनों में आने वाला है। बाकी जो भी पल पल का Update रहेगा मेडिकल एग्जामिनेशंस के रिगार्डिंग, उसकी जानकारी आपको चैनल पर मिलती रहेगी। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके यार बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.